हेलो एवरीबॉडी, तो डिस्कस करते हैं कि UP Scholarship 2022-23 के लिए जो रिन्यूअल हम लोगों को इसमें करना है उसके लिए आ, कैसे कैसे हम इसमें रिन्यूअल करेंगे, तो उसकी एक छोटी सी गाइडलाइन मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ। तो सबसे पहले UP Scholarship गूगल में टाइप करेंगे तो इस तरह का एक यहाँ पर ये पेज आ जाएगा। तो पहला ही जो UP Scholarship उत्तर प्रदेश यहाँ पर है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये एक यहाँ पर इस तरह का फॉर्मेट यहाँ पर आ जाएगा, होम पेज। तो अगर स्टूडेंट लॉगिन में जाएंगे और जब स्टूडेंट लॉगिन में जाएंगे तो ये यहाँ पर जाएंगे आप लोग, तो रिन्यूअल पे यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो post matric other than inter यहाँ पर स्टूडेंट के लिए आप यहाँ पर जाएंगे। जब इस पर सेलेक्ट करेंगे तो इस तरह का आपका एक लॉगिन पेज यहाँ पर खुल जाएगा, जिसमें लिखा भी होगा रिन्यूअल बाईस तेईस यहाँ पर है, पोस्ट मैट्रिक है, अदर देन इंटर है ये। यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भरेंगे जो भी इक्कीस बाईस में आपने भरा था, और इसके बाद जन्मतिथि यहाँ पर भरेंगे, अपना पासवर्ड यहाँ पर भरेंगे और कैप्चा जो भी होगा यहाँ पर भर के सबमिट यहाँ पर करेंगे। इसके बाद यहाँ पर इस तरह का पेज आपका होम पेज खुल जाएगा ये। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर हैं, नवीनीकरण के लिए संशोधित करें, फ़ोटो अपलोड करें, ये सारे इसमें आप देख सकते हैं और जांच के लिए एक प्रिंट यहाँ से निकाल सकते हैं। ध्यान रखिएगा फाइनल सबमिट तभी करें, पहले उसको भर करके जांच के लिए एक प्रिंट निकाल लें और प्रॉपर तरीके से चेक करें, उसके बाद ही आप इसको फाइनल सबमिट यहाँ पर करेंगे। तो इसके अंदर सारी चीज़ें यहाँ पर यहाँ पर भरनी है, जैसे कि इसमें मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर ये रजिस्ट्रेशन है, शैक्षणिक डिटेल अपनी भरेंगे, रजिस्ट्रेशन में सारे कॉलम भर के सबमिट करेंगे। और फिर शैक्षणिक यहाँ पर ये है, शुल्क संबंधित जानकारी इसमें भरेंगे, जो पॉलिटेक्निक के लिए शुल्क है वो यहाँ पर बता दी गई है। गत वर्ष का परीक्षाफल जो भी होगा आप इसमें भरेंगे और उसको सेव करते जाएंगे। और शैक्षणिक में इस तरह की डिटेल यहाँ पर आएंगी, तो जो सेकंड ईयर के हैं वो यहाँ पर सेकंड आ जाएगा। तो जो भी कॉलम यहाँ पर हैं वो सब प्रॉपर तरीके से यहाँ पर भरेंगे। तो जैसे शैक्षणिक में अगर हम यहाँ पर देखें तो पहला पाठ्य पाठ्यक्रम का प्रकार है, नियमित कर देंगे, पाठ्यक्रम का नाम है डिप्लोमा इंजीनियरिंग है, पाठ्यक्रम की ब्रांच कौन सी है, अपने हिसाब से ब्रांच को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। तो इंजीनियर इलेक्ट्रिकल है या टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी है या टेक्सटाइल केमिस्ट्री है, तो यहाँ पर अवधि आप अपना आप आ जाएगी सेलेक्ट आपके हिसाब से। वर्तमान पाठ्यक्रम में प्रवेश की तिथि, तो जब आपने प्रवेश लिया था तो 2021 में लिया था, तो पिछला इसमें डाल देंगे। और पाठ्यक्रम में वर्तमान सत्र में प्रवेश की तिथि, वो एक तरीके से वर्तमान सत्र में जो भी वर्तमान सत्र चल रहा है इस बार, उसमें क्या है वो भी आप यहाँ पर अपनी डेट अलग से भर के डाल देंगे। ये तो है तब जब आपने पहले फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया था, यह है जब सेकंड ईयर में एडमिशन ले रहे हैं तो वो डेट क्या है, तो वो उसमें डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर बोर्ड एफिलिएटेड एजेंसी का पंजीकरण क्या है, आप एनरोलमेंट नंबर इसमें भरेंगे और यहाँ से एफिलिएटेड बोर्ड क्या है, बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन इसमें आ जाएगा। राशन कार्ड की डिटेल मांगेगा तो ये ज़रूरत नहीं है, कैप्चा पर फिल करके सबमिट कर देंगे। इसके बाद अगला पेज शुल्क प्रतिपूर्ति का आएगा, तो इसमें जो पॉलिटेक्निक के हमने गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक हिंडालपुर वाले बच्चे हैं उसको दस एक सौ सत्तर बताइए, यहाँ से भर के कैप्चा भर के सबमिट आप करेंगे। उसके बाद गत वर्ष का परीक्षा फल इसमें आएगा। गत वर्ष के परीक्षा फल में आप देखेंगे कि यहाँ पर जो भी आपका गत वर्ष का परीक्षा फल है, पास है क्या हुआ, उसको एंट्री करेंगे। गत वर्ष की परीक्षा पिछले अभी जो फर्स्ट ईयर, फर्स्ट ईयर जो सेकंड ईयर का रिन्यूअल कर रहे हैं वो फर्स्ट ईयर का भरेंगे, जो थर्ड ईयर में है वो सेकंड ईयर का भरेंगे। गत वर्ष की वार्षिक परीक्षा प्रणाली, तो यहाँ पर सेमेस्टर परीक्षा जो भी होती है वो भर देख के भर देंगे। गत वर्ष की अंक प्रणाली वो वार्षिक होती है, उसको देख के भरेंगे। संस्था द्वारा पूर्ण अंकित इसको आप द्वारा नहीं भरा जाएगा। गत वर्ष का प्राप्तांक, पिछले पिछले एग्जाम में आपके कितने नंबर आए और कितने में से आए वो यहाँ पर था, तो इसको सही तरह से भरें। ये एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ, लेकिन आप लोगों का कुछ अलग हो सकता है। परीक्षा फल का गत वर्ष का प्रतिशत कितना है, कहाँ से आपने किया है, वो आपको भरना है यहाँ पर, और इसके बाद कैप्चा भर के ये अपडेट यहाँ पर कर देना है। तो ये चीज़ें हैं, बड़ी छोटी सी जानकारी है रिन्यूअल के लिए, ज़्यादा कुछ बड़ा चीज़ नहीं है। तो इस प्रकार आप इसको अपने फॉर्म को रिन्यूअल यहाँ से कर सकते हैं।